हेलो दोस्तो एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है मारे free fire के दब new and fresh वीडियो पर दोस्तो आज के इस वीडियो पर हम बात करने वाले दिवाली इवन्ट पर मिलने वाले बहुत सारे free rewards के बारे में कौन से आपको free का bundle मिलने वाल है, कौन से आपको free के emotes मिलने वाल है, कौन से आपको free gunskins मिलने वाल है, दिवाली pass event का बने वाल है, दिवाली का wish event का बने वाल है, आर्टिक blue bundle कब return आने वाल है, बहुत कुछ इस वीडियो पर होने वाल है, तो आप लोगों को वीडियो को last त दोस्तों सब्स्रेइन बारे में हैंkem दिवाली इवेंट का इंटरफेस जिसका नाम होने वाला लाइट फेस और दोस्त इसके अंदर आप लोगो पहला इवेंट देखने को मिल जाएगा जिसका नाम है gather the light event जहाँ पे दोस्तो आप लोगो मिलने वाला एक free का emote एक free का tokens को collect कर सकते हैं जी यहां पर आप लोग को after match group के बाद यह token देखने को नहीं मिलेंगे इसका current क्या है वो मैं आप लोग को आगे बताऊंगा दोस्तो एक्सचेंज के बदले में कौन कौन से आप लोग को rewards मिलने वाले हैं दोसों यहां पर आप लोग के लिए गईना free fine रखें चार इमोट चार रखें गन इसकिन्स और दो रखें आप लोग के लिए पैट का स्किन ठीक है और दूसरी दर्व आप लोग को इहां पर देखने को मिल जाएंगे आप लोग के लिए सभी पुराने इमोट देखने को मिल है और इन सभी चार इमोट मेंसे कोई एक इमोट ही आप लोग एक्सचेंज कर सकते है ठीक है और लास्ट में आप लोग को देखने को मिल जाएंगे दो पैट के स्किन एक फिन पैट है और दूसरा है agent होड़ दोस्तो आप लोग यहां पर तीनों ही section के अंदर में से किसी एक ही items को निकाल सकते हैं चाहिव आप लोग के लिए gun का section हुआ, चाहिव आप लोग के लिए emote का section हुआ, चाहिव आप लोग के लिए pet का section हुआ ठीक है तो दोस्तो आप बात कर लेते हैं उस twist के बारे में जो की गई ना फिपार ने इस gather the light event के अंदर set करके रखा है दोस्तो वो twist यह है कि gather the light event के अंदर आप लोग सिर्फ limited tokens को ही claim कर सकते हैं जीज़ा दोस्तो आप लोग सिर्फ इतने ही tokens को ही claim कर पाएंगे जितने token से आप लोग यह पे तीनोą items को निकाल सके चाए वो आप लोग के लिए gun skin हुआ चाए व आप लोग के लिए emot noistics हुआ चाए वो आप लोग के लिए हौआ पर payta lawrim नियुक्त आप लोग यहां पर धियान रखना है कि आप लोग को ले पाएंगे तो आप लोग कमेंट करेंगे मुझे बताना है कि आप लोग कौन सी गण सिकन को लेना पसंद करेंगे कौन से emote को आप लोग लेना पसंद करेंगे और कौन से आप लोग pet को लेना पसंद करेंगे ठीक है तो मेरा गर opinion अगर आप लोग ले तो आप लोग उनीच कीज़ों को लेना जो आप लोग के पास नहीं है ठीक है तो आप लोग comment करके जरूर से जरूर बताना दोस्तो इतने में थक गए किया है, दोस्तो अभी तो सिर्फ सुरुआत किया है, दोस्तो अभी तो free rewards सिर्फ सुरू किया है, अभी तो all बहुत सारे free rewards आने बाकिया है, दोस्तो गईना free fire पर दिवाली event celebrate किया जाए और यहाँ पे एक free cup bundle ना मिले, ऐसा हो ही नहीं सकता, दोस् करने पड़ेंगे, टाइगर टोकन, दोस्तो टाइगर टोकन, आप लोगो missions complete करने हैं, और यहाँ पे कोई limit set नहीं की गे, आप लोगो missions complete करना है, after match drop के बाद भी आप लोगो, हर match के बाद भी आप लोगो tokens देखने को मिल जाएंगे, उसके बदले में आप लोगो क्या मिलन पे ठीक है, तो आप लोग कमेंट करके बताना है कि आप लोगो को यह free का bundle कैसा लग रहा है और कैसा नहीं लग रहा, और दोस्तो इतना ही नहीं है, इस बार आप लोगो को एक free का global skin भी मिलने वाला है, यह भी आप लोगो को दिवाली event के time भी बिल्कुल free में मिलने वाला ह यह भी दोस्तो आप लोगो I think या तो token exchange के बनने मिल सकता है, या फिर आप लोगो login reward मिल सकता है, या फिर दोस्तो आप लोगो किसी और event पर देखने को मिलेगा, पर दोस्तो मिलेगा 110% free में ठीक है, तो दोस्तो आप लोग कमेंट करके बताना कि आप लोगो सभी free reward कैसे बारे में, जो कि दोस्तो आप लोगो 28 October तक देखने को मिलेंगे, सबसे बहले बात कर लेते हैं यहाँ पर दिवाली pass event के बारे में, दोस्तो इंडे सावर के उपर दिवाली pass event, basically मुझे लगता है आप लोगो 17 October के आसपास देखने को मिलने वाला है, और इसके अंदर जो आ एक backpack का skin होने वाला है, जो कि दोस्तो आप लोगो के लिए कुछ इस तरीके से होने वाला है, और दोस्तो यह जो tiger का backpack का skin मुझे बहुत जादा पसंदा है, तो परसले दिवाली pass event को आप लोग यहाँ पर 99 diamond में अप ग्रेड करते हैं, जिसके बतले में, आप लोगों को 3 reward म बारे में जैसे कि मैंने आप लोगों से अपनी पिछली वीडियो में भी बोला था कि आप लोगों इंडेस अवर के उपर दो इवो गन देखने को मिलने वाली वो भी एक साथ अलग-अलग डेट पर ठीक है और दोस्तों ये दोनों ही फेडेड वील इवेंट्स आप लोगो इंडेस अवर के उपर रन करते हुए नजर आने वाला है वो भी एक साथ ठीक है और ये पूरे महीने तक चलने वाला है तो आप लोग खुद डिसाइट कलेना कि आप लोगो यहाँ पे एवलुशन फरमास न देखने को मिलजागा ऐडा आउट neighborhood अंदर इलाइट पास पर डिसकाउट जहाँ भे डोस्तों आप लोग के लग पर डिपेंड करता है कि आपको कितने परकत लग लुप परसिनद्गे किया है वो लोग वेट कर लीजिए ठीक है आप लोगो सताई सक्टूबर के दिन देखने को मिल जागा अलाइट पास पर डिसकाउंट इवेंट ठीक है तो दोस्तों आप बात कर लेते हैं लेवल आप शॉप के बारे में दोस्तों मेरी सबसे जादा परसनल फेवरेट शॉप में से एक है इनने सबर के उपर बहुत सारे इवेंट्स आते हैं बहुत सारे वेब इवेंट्स आते हैं पर दोस्तों उनमें सबसादा फेवरेट मेरी यही वाली शॉप है क्योंकि दोस्तों इस वाली शॉप के अंदर अगर आप लोग को कम लग मिलता है ना तो आप लोग एक क्रिस की थीम पर बेस लग रहा है तो आप लोग कमेंट करके बताना कि आप लोग को ये बंडल कैसे लग रहा है और अगर ये लेवल अप शॉप के अंदर आएगा तो क्या इसे आप लोग निकालना पसंद करेंगे या फीर नहीं करेंगे दोस्तों अगर मेरी मान हो तो आप लोग लेवल अप शॉप के अंदर एक बार जरूर अपने लग को ट्राय करना काफी अच्छा इवेंट है और काफी अच्छे आइटम इसमें आप लोग को देखने को मिल जाते है ठीक है तो आप लोग लिए नेक्स्ट वेब इवेंट निकल कर रहा है दोस्तों वह ब दिवाली विश इवेंट का आने वाला दिवाली विश इवेंट का आने वाला तो दोस्तों आप लोग को दिवाली विश इवेंट देखने को मिल जाएगा बेसिकली 24 अक्टूबर के दिन और दोस्तों इस दिवाली विश इवेंट के अंदर जो आप लोग को मेन रिवोर् रखना चाहे और दूसरी तरफ आप लोगो देखने को मिल जाएगी M1887 की fire burst वाली main reward के तोर पे gun skin और दूसरी तरफ उसमें आप लोगो बाखी सभी gun skin देखने को मिल जाएगी जो भी उस वाले gun section में रखी जाएगी ठीक है और यह event आप लोगो 24 October के दिन 100% confirm देखने को मिल जाएगा तो दोस्तों आप लोग कमेंट करके बताना क्या आप लोग यहाँ पर Arctic Blue bundle को निकालना पसंद करेंगे या फिर आप लोग जाएगे यहाँ पर M1887 की firebust वाली skin की तरफ ठीक है तो दोस्तों लगबद मैंने आज आज आप लोग को सभी free rewards के बारें बता दिया है सभी paid events के बारें बता दिया है पर दोस्तों अभी यहाँ पे दो और event आने बाकिया है तो अब आप लोग सोच सकते है कि already video कितना लंबा हो चुका है तो मैं आप लोग को जल्दी जल्दी उन दो और events के बारें बताएता हूँ पहला event है आप लोग के लिए light royal जिसके अंदर आप लोग को दिवाली का एक fished skin देखने को मिल जाएगा जो कि दो सो कुछ इस तरीकी से होने वाला है और इसके साथ में आप लोग को इस काफ का इसकीन भी देखने को मिल सकता है और दोस्तों आप लोग को यह लाइट रोयल देखने को मिल जाएगा 15 अक्टूबर के आसपास और दोस्तों इस light fished skin को निकालने के लिए आप लोग को basically 40 टोकन तक लगाने पड़ सकते ठीक है तो आप लोग कमेंट करके बताना कि आप लोग यहाँ पर इस light fished skin को निकालेंगे या फिर नहीं निकालेंगे और last में हम बात कर लेते हैं यहाँ पर हमारे criminal royal के बारे में जो कि दोस्तों आप लोग इसका अभी कोई idea निया पर आप लोग को purple criminal देखने को मिल जाएका तो इस purple criminal को निकालने के लिए आप लोग को basically 50 या 40 टोकन निकालने पड़ेंगे और गई ना free fire दोस्तों आप लोगों से हर एक criminal के ऊपर अच्छे खासे पैसे लगवाने वाला है और अच्छा खासा business करन को निकालेंगे या फिर नहीं निकालेंगे ठीक है तो आज के वीडियो में आप लोग को पूरा दिवाली event समझा दिया जो कि आप लोग को इंडेसरवर के ओपर देखने को मिलेगा और वीडियो अल्रेडी बहुत लंबा हो चुका है तो आप जादा कुछ नहीं पताना ठ अल्वेस कीप स्माइलिंग गाई जय हिंद जय भारत